मद्ध प्रदेश के 19-18 खंट के छीर पानी गाओं में पीने के पानी की गंभीर समस्या है मद्ध प्रदेश सरकार और भारत सरकार कहती है कि जिन गाओं में पानी की समस्या है उन गाओं में पेजल की ववस्था की जावेगी मैं सरोज परस्ते और ये है मेरा समदा है पानी का समस्चा है। अभी वर्तमान में थोड़ा सा जन पद पनचार है, तवारा टैंकर से पानी आ रहा है. और हमारी गाओं जो है, लृट की बस्ती है। करीक यहां 700 की फिलिसंख्या है. वह पानी पूजे रहा है, वहाँ पे मवेशी भी पानी पी रहा है, नहाना धोना वहीं चल रहा है, पानी एकदम गंदा है, लेकिन उसी पानी को लाकर के पीने को प्योग मेलाते है उसमें कई प्रकार की घटनाय नहीं होती है, कई बिमारी बगरा ये सब घटनाय होते हैं, खुजली हो रहा है, दस भी चल रहा है, उसमें बोखार हो रहा है कई प्रिकार की घटना हो रहे हैं लेकिन अब क्या करें कहां जाएं कहां का पानी पियें वही पानी पिला कर पीते हैं आज तक आपने इस गाउं की जो समस्या है इसके लिए कोई निदान के लिए आप लोग सोचा गाउं के लोगों ने जी अबेदन तो बहुत दिये पानी के लिए पर आज तक है समस्या हल नहीं हो रहा है आप क्या चाहते हैं और क्या होना चाहिए अब हमारा ग्राम समीती गाउंवालों को सब का विचार एक बिमर्ष बैटकर बनाये गया है कि छोटी महानदी यहां से 3 किलिमीटर के दूरी पर है अगर वहां स्टाप डैम बनवाया जाए और लिप्ट के द्वारा वहां से पानी लाया जाए टैंक बनवाया जाए महले महले टैंक बनवाया जाए तब कहीं हमें पेजल का शमेश्या हमारा हल हो सकता है मैं चाहती हूँ कि इस गाओं के लोगों के लिए सरकार पीने के पानी के लिए ऐसी कोई विवस्था करे ताकि 12 माँ पीने के पानी परयाप्त मिल सके मैं वीडियो देखने वाले सुरोताओं से अपील करती हूँ कि इस समस्या का समधान हेतू मैं सरोज परस्ते ग्राम दरगड विकाश खंड कुन्नाम जिला जवलपूर मदप्रदेश से इंडिया अनहरड के लिए